Assalamwalekum everyone. आज हम आपके साथ dress designing ideas share करेंगे। इनमें से कुछ ड्रेसेस कैजुअल है और कुछ dresses formal to semi formal है। इन सभी ड्रेसेस की डिज़ाइनिंग हमने आने वाले समर्स और ईद को ध्यान में रखते हुए की है। सो, सबसे पहले जो आपको मैं ड्रेस दिखा रही हूँ ये पर्पल कलर में है और इसके बॉर्डर्स और इसका बॉटम लेवेंडर कलर में है। हमने इसके ऊपर डायमंड शेप का बेसिक नेक बना दिया है और इसके बॉर्डर्स को ऊपर रखते हुए हमने अंगरखा स्टाइल में स्टिच कर दिया है। ये ओरिजिनल अंगरखा कुर्ती नहीं है, हमने बस इसके बॉर्डर्स को इस तरह से अरेंज करके अंगरखे का लुक क्रिएट किया है। इसके ऊपर यहाँ पे हम बटन्स अटैच करने वाले हैं जिससे कि इसका लुक कुछ इस तरह का आ जाएगा। अब हम इसकी स्लीव्स को देखते हैं तो यहाँ इस कुर्ती के हमने फुल स्लीव्स बनाए हैं जिसकी लेंथ लगभग 21 इंचेस है। ये स्ट्रेट स्लीव्स है और इसकी फिटिंग्स ना ज़्यादा लूज़ है ना ज़्यादा टाइट। इसकी ओपनिंग लगभग फाइव एंड हाफ इंच है। इस स्लीव की ओपनिंग पे जो हमने बॉर्डर अटैच की है ये वही सेम बॉर्डर है जो हमने इसके नेक और दामन पे यूज़ की है, बट ये थोड़ी कम पड़ रही थी इसलिए हमने इसी बॉर्डर को हाफ में डिवाइड कर दिया और दोनों स्लीव्स पे अटैच कर दिया। और ये इस कुर्ती का दामन है जिस पे हमने सिंपली बॉर्डर अटैच कर दी है। सिंपल ड्रेसेस में अच्छी तरह से बॉर्डर्स का यूज़ करने से इसकी लुक काफ़ी चेंज हो जाती है। इस ड्रेस की बैक को देख के आपको इसका आइडिया हो जाएगा। ये इस कुर्ती का बैक पोर्शन है जिसपे हमने राउंड नेक बनाई है। बाकी ये सारी सिंपली स्ट्राइप्स में प्रिंटेड है। अब मैं आपको इसका दुपट्टा दिखाती हूँ। इसका दुपट्टा लेवेंडर और पर्पल कलर में है और ये प्रिंटेड है। इस कुर्ती के साथ हमने सलवार स्टिच की है क्योंकि गर्मियों में बहुत से लोग सलवार पहनना प्रेफर करते हैं। ये शलवार बेल्ट वाली शलवार है और इसके साथ एक एक इंच के प्लीट्स बने हुए हैं। इसके पाइचे कुछ इस तरह के हैं। इसकी ओपनिंग सेवन एंड हाफ इंच है और इसके ऊपर मशीन के पैर जितनी चौड़ी सिलाइयाँ लगी हुई है। अब हम इस ड्रेस की ओवरऑल फाइनल लुक चेक करते हैं। इस ड्रेस का कलर कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा है और घर आम पहनने के लिए ये हल्की फुल्की सी डिज़ाइनिंग इस पे काफ़ी सूट कर रही है। अब हम नेक्स्ट ड्रेस की तरफ चलते हैं। ये ड्रेस लिनन फैब्रिक में है और इसके ऊपर ब्लॉक प्रिंटिंग की गई है। इसका फैब्रिक काफ़ी लाइट वेट और सॉफ्ट है जो गर्मियों में काफ़ी कंफर्टेबल रहेगा। इस कुर्ती के साथ हमने स्क्वायर शेप का नेक बनाया है और आगे ये एम्ब्रॉयडर्ड पैच लगाया है जो इस ड्रेस के साथ ही आया था। बाकी हमने इस कुर्ती को सिंपल ही रखा है ताकि ये पहनने में कंफर्टेबल रहे। इसकी स्लीव्स थ्री क्वार्टर्स है और इसके ऊपर हमने हल्की फुल्की डिज़ाइनिंग की है। इस स्लीव्स की बॉर्डर पे हमने लूप वाली लेस और फैब्रिक स्ट्रिप वाले ट्रायंगल्स को अटैच किया है। पहनने के बाद इसका लुक कुछ इस तरह का आएगा। इस स्लीव्स की स्टिचिंग की वीडियो हमारे चैनल पे अवेलेबल है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी।
इस पीच कलर की कुर्ती के साथ ग्रे कलर की ट्राउज़र दी गई है, जिसका फैब्रिक भी कुर्ती के फैब्रिक जैसा ही है। इसकी ट्राउज़र की बॉटम की opening seven and half inch है और यहाँ पे हमने ट्रायंगल वाला कटवर्क बनाया है, जो पहनने के बाद बहुत ही सुंदर दिखता है। इसकी ऊपर वाली साइड में हमने इलास्टिक लगा दिया है और ये इसका पूरा लुक है। अब आप इस ड्रेस की कंप्लीट लुक चेक कर लीजिए। इसके बाद हमारे पास ये बॉटल ग्रीन कलर का ड्रेस है जो एम्ब्रॉयडर्ड है और इसके ऊपर बीड्स और स्टोन का वर्क किया गया है। इस ड्रेस की नेकलाइन कुछ इस तरह की थी तो हमने इसे एज इट इज़ उसी शेप में बना लिया है और आप इसकी फिनिशिंग देख सकते हो कि किस तरह से बनी है। इसके नेक के आगे छोटे छोटे एम्ब्रॉयडर्ड मोटिव्स बने हुए हैं और पूरे ड्रेस के ऊपर स्टोन्स का स्प्रे किया गया है। इसका दामन भी कम्प्लीटली एम्ब्रॉयडर्ड है और इसके ऊपर स्टोन और बीड्स का वर्क है। इसके दामन को अटैच करने के लिए हमने यहाँ गोल्डन कलर की पाइपिंग का यूज़ किया है और इसके चाक्स में भी हमने सेम पाइपिंग को इनविजिबल तरीके से अटैच कर दिया है। इस ड्रेस की कलर बहुत ही सुंदर है और कॉम्बिनेशन के लिए जो गोल्डन कलर यूज़ किया है वो भी इस पर काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसकी स्लीव्स प्लेन है और थ्री क्वार्टर्स है और हमने इसके एजेस पे गोल्डन कलर की ही पाइपिंग अटैच कर दी है ताकि उसका एक लुक क्रिएट हो जाए। अब मैं आपको इसका बैक दिखाती हूँ। इसके बैक पार्ट पे हमने राउंड नेक बनाया है और इसका बैक पार्ट कम्प्लीटली प्लेन है। इसके बाद हम इसका ट्राउज़र देखेंगे। इसका ट्राउज़र मरून कलर के फैब्रिक में है और इसका बॉटम हमने नैरो रखा है। इसके ट्राउज़र का फैब्रिक कुर्ती के फैब्रिक से कम्प्लीटली डिफरेंट था, इसलिए हमने इसे कुर्ती से मैच करने के लिए गोल्डन कलर की लेस और कुर्ती के फैब्रिक के ट्रायंगल्स का यूज़ किया है। इस ट्राउज़र की डिज़ाइनिंग का वीडियो हमारे चैनल पर अवेलेबल है। आप हमारे चैनल को विज़िट करके इसे देख सकते हो या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस ट्राउज़र की वेस्ट पे हमने इलास्टिक का यूज़ किया है। अब इस ड्रेस की फाइनल लुक देखते हैं, जो कुछ इस तरह से है। इसके बाद हम एक और casual dresses देखेंगे जो डार्क ग्रे कलर में है और इसके ऊपर ब्लैक कलर की छोटी छोटी सी प्रिंट्स बनी हुई है। इस कुर्ती का हमने राउंड वी नेक बनाया है और ये जो बॉर्डर आप देख रहे हो ये इसके बॉटम के फैब्रिक के साथ हमें मिला था। इस बॉर्डर को हमने नेक पे ऊपर से लगाया है और यहाँ पर साइड से भी इसे नीचे बढ़ते हुए लगा के इस तरह का रेक्टेंगुलर शेप क्रिएट किया है। इसके बाद हमने इस कुर्ती के दामन पर इसी के बॉटम से मिला हुआ फैब्रिक में की एक स्ट्रिप लगाई है और ये ऊपर रख के लगाई है और सिमिलरली ऐसी ही एक स्ट्रिप हमने इसके स्लीव्स पे लगाई है। इसके स्लीव्स हमने लॉन्ग बनाए हैं जिसकी लेंथ लगभग 22 इंचेस है और ओपनिंग इसकी लगभग फाइव एंड हाफ इंच है।
ये इसकी बैक है। बैक पे हमने बस राउंड नेक बना दिया है और बाकी एज इट इज़ इसे रख दिया है ताकि ये सिंपल और कंफर्टेबल रहे। इसके बाद हम इसका बॉटम देखेंगे। इसके बॉटम के लिए हमने सलवार बनाई है जिसके पाइचे की ओपनिंग सेवन एंड हाफ इंच है और इसके पाइचे के ऊपर हमने पैर चौड़ी सिलाइयाँ लगाई है। ये बेल्ट वाली शलवार है जिस पे प्लीट्स डाले हुए हैं और इसका लुक कुछ इस तरह का है। इसके बाद इसका दुपट्टा देखेंगे तो दुपट्टा कुछ इस तरह का है। ये कॉटन के फैब्रिक का है और इसके ऊपर इस तरह की प्रिंट बनी हुई है। अब आप इस ड्रेस की कंप्लीट लुक देख लीजिए। इसके बाद हम एक और ड्रेस देखेंगे जो लॉन फैब्रिक में है और इसका कलर कॉम्बिनेशन बेज, रेड और मरून कलर का है। ये एक प्रिंटेड ड्रेस है। सबसे पहले मैं आपको इसका दामन दिखाती हूँ। इसके ऊपर इस तरह की बॉर्डर थी जिसके ऊपर हमने इसे फॉर्मल टच देने के लिए बीड्स अटैच किए हैं। इन बीड्स को हमने लगभग पौने इंच के डिस्टेंस पे लगाया है। इसके बाद मैं आपको इसका नेक दिखाती हूँ। इस ड्रेस के लिए हमने राउंड नेक बनाया है जिस पे पाइपिंग की गई है और बीच में एक स्लिट दे के उसमें भी पाइपिंग की गई है। ये पाइपिंग हमने इसके बैक के फैब्रिक से की है जो मैं आपको थोड़े देर में ही दिखाऊंगी। उससे पहले आप ये स्लीव्स देख लीजिए। इसके स्लीव्स कुछ इस तरह के हैं जिसे हमने वी शेप में बनाया है। ये ऊपर से थोड़े फिटेड है और नीचे जाके लूज़ हो रहे हैं। इसके ऊपर हमने ये पैच लगाया है जो इस ड्रेस के साथ ही आया था। इसे हमने कटवर्क करके इस पर एप्लिक कर दिया है। उसके बाद हमने इसके नीचे ये हैंगिंग्स लगाई है जो बहुत ही सुंदर लग रही है। इन हैंगिंग्स में सबसे ऊपर रेड कलर की क्रिस्टल बीड है, उसके बाद एक डायमंड वाली रिंग है और उसके बाद पर्ल अटैच किया गया है। स्लीव्स को पहनने के बाद इसका लुक कुछ इस तरह से आएगा। आप अपने ईद के ड्रेसेस पे इस तरह की स्लीव्स बनवा सकते हो जिससे आपका ड्रेस बहुत ही हसीन बन जाए। इसके बाद मैं आपको इस ड्रेस की चाक्स दिखाती हूँ। इसके चाक्स में हमने इसी के बैक के फैब्रिक से पाइपिंग की है जो इसे थोड़ा हाईलाइट कर रही है। अब आप इसके बैक पार्ट को देखिए। इसका बैक पार्ट कम्प्लीटली डिफरेंट है। रेड और मरून कलर की प्रिंट है जो बहुत ही खूबसूरत है और इसके नीचे ग्रीन और गोल्डन कलर की इस तरह की बॉर्डर बनी हुई है जो इसके दुपट्टे से रिजेंबल करती हुई दी गई है। यहाँ बैक के चाक्स को हाईलाइट करने के लिए हमने फ्रंट के फैब्रिक से इस पर पाइपिंग कर दी है। बैक पोर्शन में हमने राउंड नेक बनाया है और इसके बैक का लुक कुछ इस तरह का है। इसके बाद मैं आपको इसका ट्राउज़र दिखाती हूँ। इसका ट्राउज़र लॉन फैब्रिक में है और रेड कलर में है। इसके बॉटम पे हमने प्लीट्स डाले हैं जो मशीन के पैर जितनी चौड़ी है। यहाँ हमने नाइन प्लीट्स डाले हैं और उन प्लीट्स के सेंटर पे हमने बीड्स अटैच की है और डायमंड वाली रिंग अटैच की है। इस ट्राउज़र पैंट की वेस्ट में हमने फ्रंट प्लेन रखा है और बैक इलास्टिक रखा है और ये इसका फाइनल लुक है।
इसके बाद मैं आपको इसका दुपट्टा दिखाती हूँ। इसका दुपट्टा ग्रीन कलर का है और फ्लोरल प्रिंटेड है और इसके ऊपर इस तरह की बॉर्डर बनी हुई है। इसका फैब्रिक कॉटन नेट में है और ये काफ़ी सॉफ्ट फैब्रिक है। इस दुपट्टे के चारों एजेस पे हमने बेज कलर की ही लेस लगा दी है, जो इसकी सुंदरता को और भी बढ़ा रही है। और इस दुपट्टे की फॉल कुछ इस तरह की है। अब हम इस ड्रेस की कंप्लीट लुक चेक करते हैं। ये ड्रेस पहनने के बाद बहुत ही खूबसूरत लगेगा और इसका लुक फॉर्मल होने के साथ साथ ही डिसेंट भी है। सो, आज के लिए मैं बस इतने ही डिज़ाइंस लाई थी। अगर आपको ये डिज़ाइंस अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे ही सीविंग और डिज़ाइनिंग के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए। Thanks for watching.